लोग सबाच नौन अस्दीख है जिसको लेकर अप जन्ता विकास को लेकर अपने नेताओं से सवाल पूछने का काम शुरू कर दी है जन्ता की जागरुक्ता का ये अस्थर है कि नेता जी दुम दबाकर भागने को मजबूर हो रहे हैं बस्ती जन्ता के सदर ब्लॉग में उस्वाक्त अफ्रात अफ्री मच गई जब सैक्रो प्रधान मिलकर पूरे दफ्तर को कब्जा जमाली और ताला बंदी करके धरने पर मैठके इस बीच ब्लॉग में आयूजित एक सरकारी कारकर में बत और मुक्यतिती पहुँचे बीजेपी के जिला पंचात अध्याश संजै चौधरी और ब्लॉग प्रमुक्राखे सिर्वास्तों को भी प्रधानों ने कारियाले के अंदर ही ताला मार कर बंधक बना लिया जिसके बाद हरकंप मच गया और आनन फानन में मौके पर SDM मैं फोर्स पहुच कर बाच्शीत करके मामला शांत कराए जिस ब्लॉग से विकास की बैयार महती है आज उसी ब्लॉग पर विकास के ताले बंध हो गए है बिचले दो महीने से विकास की सारी फाइल धूल फांक प्रधान जी लोग अपने अपने गाउं में विकास के कारियों की फाइल लेकर ब्लॉग में पहुचा है नगर उन कारियों को लकवा मार गया और प्रधान के गिस गया मकर कोई भी कार ब्लॉग से प्रमूर और वीडियों के द्वारा पास नहीं किया सा रहा जिससे आजेज आकर आज सदर ब्लोग के सैक्रो प्रधानास तलके ब्लोग पर इकठा हुए और दर्ना देना शुरूप कर दिया इसके बाद वे आफिस में घुसे और सारे कर्मचारियों को बाहर निकाल कर ताला बंदी कर दिया इससे दरान ब्लोग में आयोजित प्रधान मंत्री आवासि योजना के काक्र में शुर्कत करने भाज़पा के जिला पंचात अध्याक्ष संजय चौधरी और ब्लाग प्रमुख महजूद थे जिन्हें ग्राम प्रधानों ने ब्लोग के अंदर ही ताला लगा कर बंद कर दिया गंटों तक ताला बंदी का ठ्रामा चलने के बाद मौके पर अस्डियम विनोत पांडे पहुची उन्होंने जिला पंचात अध्यक्ष को मुक्त करवाया अब लॉक्स से अपने गंतावे तक भेजा हम लोगों को जितने भी हमारे प्रधान साती हैं सरव लाग के हमारे यहां पीडी साहब चार्ज पा गया है और वो करीब साथ दिनों से उनको चार्ज मिला हुआ है और हम लोग बरसात के मौसम में जैसे है कि हम लोग की जलनिकासी की समस्या है लिबर जो नहीं पातने अबार का हमारे यहां मनेगम काम करते हैं तो कच्चा पकका दोनों कार रोग दिया गया है ना उसकी सवरती है ना उसका डिमांड निकालने दिया आता है कोई काम नहीं करेंब और हम लोग वी कजबrifक कर्भा नाने कीज़मा मचाँ कोई सुखती होती है ना उसका निकालने दिया आता है कोई काम नहीं चार्ज मों зад tentarां और मेने सीसां आप पाऊंगा वीडियो क्योंकि मैं काम देख नहीं पाऊंगा तो काम कर भी नहीं कर रहे हैं हम लोग चुनेवेट जनप्रति देगराम सभाओं के अगर हम लोग काम नहीं करेंगे बरसात का मौसम हर चल जमा हुआ है बीमारियां फैल नहीं है और यह जो हमारे अधिकारी हैं प अगर यह पूरी ताना साही कर रहे हैं अगर इनको लगता कि हमको काम प्रधानों द्वारा कर रहा है जिए ग्राम सभाओं सरकार की हमारी पेश्चा चलाए जा रहा है और ब्लाकों में तो मौसम है नहीं हार चगहा है कहीं चारहजार पांजार चल रहले और हमारे लेबर अब यहां कोई कि यहां तो निकाल नहीं पड़े कारी तो मसला यह है कि हम लोग 60 दिन अभी तक कोई कवाम नहीं पार रहे ना कच्छा कण करा पार है पांच साल थाई साल को सोबी जाता है और राट यह थाटीन होता है उस साल कितिन क्याल में हम दो महिना साथ अब लोग काम कर रहे हैं से लेबरों का रुजगा से उबाव सब्का कारण निकला है इसी बला कर नहीं निकला है क्या कारण है यहां पर फीटिंग का चांथ लिए अधिकालियों की ताना साही है इसलो ड़क क्याँ काी क्या है वादां वाक्षाल में हम आने परदान जी की साथ समझाते हैं इस सांधे साथाथ mówi हमाने लियू साहब रजे सिंग्जी है है और हमारे पीटी साहब है रहे चाफ जबसे चल रहे है जितने भी मांग होगे मांग क्या है तो इस में बरीता देशारी है तरह कर लोग के क्या कर रहा है कि मस्टरूल जारी नहीं हो रहा है आरोग भी लग रहा है कि मंदेगा में कमिशन भी मांगे जाते हैं जिसको लेगें क्या नाम आपका?